रंजीत जी, पहला सवाल आपसे ही, आखिर ये कन्हैया कुमार का विरोध है या जो लेफ्ट विचारधारा कांग्रेस में आयातित हुई है कन्हैया कुमार के साथ उसका भी विरोध दिख रहा है? क्योंकि लगातार ये सवाल उठ रहा है कि कांग्रेस के जो नेता कांग्रेस पार्टी छोड़ रहे हैं, उन्होंने राम मंदिर को लेकर भी कहा कि कांग्रेस का जो स्टैंड था, सनातन के मुद्दे को लेकर जो स्टैंड था, उससे वो संतुष्ट नहीं थे। रंजीत जी।
आयुष जी, हम आह भी भरते हैं तो होते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते तो चर्चा नहीं होती।
हम्म। हम्म।
आप ये देखिए कि पूरा कर्नाटक में इनका कुनबा बिखरा हुआ है, ईश्वरप्पा जी अलग चुनाव लड़ रहे हैं, बाकी वहां पे सिर्फ फुटबॉल है, अलग अलग उम्मीदवार खड़े हो गए, कभी मीडिया में चर्चा आपको नहीं मिलेगी।
हम्म। हम्म।
नारायण राणे और अन्य नेताओं का महायुति में महाराष्ट्र में संग्राम छिड़ा रहा, इस पर कभी आप लोगों ने नोटिस नहीं किया होगा। बिहार में चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस, इनके बीच में भाजपा फंसी रही, कभी इस पर चर्चा नहीं हुई। लेकिन एक आज सूत्रों के हवाले से आपको खबर मिल गई कि कन्हैया कुमार के कैंडिडेचर को लेकर कोई विवाद है तो तुरंत उस पर डिबेट हो गया।
हम्म।
तो हम लोगों का विशेष ध्यान रखते हैं आप, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
रंजीत जी, पशुपति पारस और चिराग वाले विवाद पर हमने चर्चा की थी, महाराष्ट्र विकास अघाड़ी वाले मुद्दे, एमवीए के मुद्दे और महायुति पर भी हमने चर्चाएं की थी।
देखिए ऐसा है कि
कर्नाटक वाला विषय एक मुद्दा हो सकता है आपकी तरफ से जो कहा गया, लेकिन उसका सवाल आपने किया है तो मैं BJP के प्रवक्ता से पूछूंगा।
अभी अभी भी ईश्वरप्पा जी वहां अलग चुनाव लड़ रहे हैं।
लेकिन जो मेरा सवाल था कि आखिर कांग्रेस में इस मुद्दे को लेकर अंतर्विरोध क्यों दिख रहा है, क्या लेफ्ट वाला जो धड़ा है वो हावी हो चुका है? रंजीत जी।
नहीं नहीं को, कोई अंतर विरोध नहीं है आयुष जी।
हम्म।
कई बार क्या होता है कि एक सीट पर कई उम्मीदवार होते हैं, जो कि नॉर्थ ईस्ट दिल्ली सीट पर भी रही होगी स्थिति, तो उसमें थोड़ी बहुत बात होती है अंदरूनी पार्टी प्लेटफॉर्म पे, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है, कोई नाराज नहीं है, कोई एक्सेप्टेंस में कमी नहीं है।
हम्म।
कन्हैया कुमार को केंद्रीय चुनाव समिति ने बहुत सोच विचार कर वहां से उम्मीदवार बनाया है और वो इस बार भारी मतों से जीतने वाले हैं नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में, वास्तविकता ये है। तो इसलिए कोई अंतर विरोध नहीं, कोई विरोध नहीं, सब लोग एकजुट हैं। और नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में चूंकि इन्होंने सात में से छह कैंडिडेट बदल दिए, केवल एक जगह नहीं बदला है, चूंकि इनको पता है कि इन लोगों ने काम नहीं किया, और यही हाल वहां भी नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में भी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिन कारणों से भी इन्होंने वहां उम्मीदवारी नहीं बदली, बाकी छह जगह तो इनको बदलना पड़ा, तो वहां पर कांग्रेस पार्टी बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रही।
नहीं रंजीत जी, सवाल इस वजह से है क्योंकि संदीप दीक्षित यहाँ के लोकल लीडर हैं, यहाँ से प्रत्याशी भी रहे हैं, चुने भी गए हैं और पार्टी संगठन का काम भी देखा गया है। कन्हैया कुमार बिहार में सक्रिय थे, सीपीआईएम में थे, फिर वो कांग्रेस में आए। बिना संदीप दीक्षित के साथ के क्या वो मनोज तिवारी को चैलेंज दे पाएंगे?
देखिए, संदीप जी ईस्ट दिल्ली से लड़ते रहे, चूंकि ईस्ट दिल्ली इस बार हमारे पास है नहीं, वो आम आदमी पार्टी के पास है।
हम्म।
और आम आदमी पार्टी ने चूंकि गठबंधन में कई बार क्या होता है कि आप लड़ाना चाहते हैं किसी व्यक्ति को, वो सीट आपके पास नहीं आती है, तो वहां चूंकि आम आदमी पार्टी के हिस्से में उन्होंने कुलदीप जी को उम्मीदवार बनाया, तो सब लोग वहां मिलकर उनको समर्थन करेंगे।
हम्म। हम्म।
नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में पार्टी को लगा कि कन्हैया कुमार अच्छी लड़ाई लड़ सकते हैं, पार्टी ने तय किया और उस समर, उस उनकी उम्मीदवारी के साथ पूरा दिल्ली यूनिट है और पूरा जो यहाँ कांग्रेस का कार्यकर्ता है वो है।
हम्म। ठीक है, ठीक ठीक ठीक।
तो मुझे लगता है कन्हैया जी बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव में जीतेंगे।
धनंजय जी, जो कर्नाटक को लेकर सवाल था रंजीत जी का, उस पर जवाब दीजिए। और साथ ही ये भी बताइए, BJP में भी तो ऐसी स्थितियां रही हैं। संगीत सोम ने बालियान के लिए वोट की अपील करने से मना कर दिया था, आपके पूर्व विधायक रहे और बालियान जी केंद्रीय मंत्री, तो ऐसी स्थितियां तो आती रहती हैं सियासत में।
आयुष जी, परिस्थितियों का आना, असहमतियों का आना, असहमतियों का सम्मान ही लोकतंत्र है।
हम्म
और जूतम पैजार हो जाना, एक दूसरे पर वार हो जाना, एक दूसरे को बाहरी भीतरी बताना और एक दूसरे के कपड़े उतार लेना, ये कांग्रेस कल्चर का हिस्सा हो, हो गया।
हम्म। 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 लेकिन जूतम पैजार की जब आप बात करते हैं तो वो खलीलाबाद वाली वो तस्वीर आ, आ, आ जाती है जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक विधायक बघेल साहब और एक सांसद थे, अब नहीं रहे, नाम लेना सही नहीं होगा, त्रिपाठी जी, उनके बीच जूते चल गए थे।
भाज-, भाजपा, आयुष जी, आयुष जी, आ- आयुष जी, वही मैं बता रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी, भाजपा भूगोल है, भूगोल पे आपको दिखेगी और कांग्रेस आपको इतिहास हो जाएगी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
कांग्रेस का जो हरास जिस ढंग से हो रहा है, कांग्रेस ऑल टाइम सबसे लो सीट लड़ रही है। इतना कम सीट पर कांग्रेस इतिहास में कभी नहीं लड़ी है।
हम्म।
पहली बार कांग्रेस 300 सीट से कम लड़ रही है।
हम्म।
मैं भी बिहार में चुनाव प्रचार के दौरान हूँ, बिहार में तो कांग्रेस ने कैंडिडेट तक नहीं दे पा रही है। तमाम पार्लियामेंट क्षेत्रों में कांग्रेस ने कैंडिडेट ही नहीं दे पा रही है, और जिन लोगों को कांग्रेस कैंडिडेट बना रही है वो कांग्रेस छोड़ छोड़ के भागते ही जा रहे हैं।
हम्म। मैं आता हूँ रंजीत जी, सुनिए पहले। हाँ।
कोई लड़ने की स्थिति में नहीं है।
हाँ।
कांग्रेस की स्थिति यह है कि कांग्रेस आपस में लड़ रही है। आप देखें तो कम्युनिस्ट के साथ उनका अलायंस है, और वायनाड में कांग्रेस और कम्युनिस्ट एक दूसरे से लड़ रहे हैं। वहां एनी लड़ रही है और Rahul Gandhi लड़ रहे हैं।
हम्म।
आप अगर वहां चले जाए, बंगाल चले जाएं, तो वहां अधीर, अधीर कितने अधीर है ममता, और ममता कितनी निर्ममता से उन पर वार कर रही है, ये देख लीजिए।
हम्म। हम्म।
क्योंकि क्षेत्रीय दलों को पता है कि अगर कांग्रेस थोड़ा बहुत भी जीत जाएगी तो क्षेत्रीय दल को फिर जगह लिखा जाएगी।
हम्म।
क्षेत्रीय दल ये जानते हैं कि कांग्रेस के क्षय में ही उनकी जय है, और कांग्रेस ये जानती है कि क्षेत्रीय दलों के क्षय में ही उनकी जय है।
हम्म।
ये अद्भुत स्थिति है। तुम्ही से मोहब्बत, तुम्ही से लड़ाई, अरे मार डाला दुहाई दुहाई। आम आदमी पार्टी जिसने कांग्रेस से दिल्ली और पंजाब दोनों झाड़ू लगा, झाड़ू कांग्रेस पे लगा दिया था, आज कांग्रेस कटोरा लेके उन्हीं के साथ खड़ी है, और उनके कार्यकर्ता चाहते हैं कि कांग्रेस हारे, कांग्रेस चाहती है कि आम आदमी पार्टी हारे।
हम्म। ठीक है, ठीक।
तो ये जो विसंगतियों और विद्रुपताओं और विडंबनाओं के बीच में फंसी हुई कांग्रेस राजनीति की रेस से बाहर हो चुकी है। राजनीति की रेस में अब कांग्रेस कहीं नहीं है।
रंजीत जी, विरोध भी है, विरोधाभास भी है।
देखिए आयुष जी, अभी दो दिन पहले आप लोगों का ध्यान शायद नहीं गया होगा, माननीय प्रधानमंत्री जी
सर हमारा ध्यान कहाँ नहीं गया, आप, आ, आपका विषय वही है, दिक्कत ये है।
नहीं आयुष जी, आयुष जी मैं मैं जो बता रहा हूँ आयुष जी, हाँ नहीं, अरे पहले मेरा जवाब तो सुन लीजिए, फिर आप उस पर कुछ कंक्लूड करें।
हाँ मैंने आपका सवाल पूछ लिया। हाँ हम्म ठीक है, बोलिए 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 बोलिए। हम्म
दो दिन पहले माननीय प्रधानमंत्री जी बिहार में चुनाव प्रचार करने के लिए गए, उसमें एक उम्मीदवार जदयू का था जिसके चुनाव प्रचार में पूर्णिया गए, और एक गया जीतन राम मांझी जी के प्रचार में गए, और आपको ये देखकर हैरानी होगी कि दोनों से ही मुख्यमंत्री गायब है।
हम्म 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 हम्म
क्यों? क्योंकि मुख्यमंत्री जी चाहे तो इन इन लोगों से नाराज है,
आयुष जी,
मैं मैं आता हूँ,
नीतीश कुमार जी दोनों ही कार्यक्रमों में
आयुष जी,
आता हूँ, मैं आता हूँ, मैं आता हूँ,
नहीं थे। और और
आयुष जी, नहीं नहीं, एक, एक मिनट, एक मिनट
मैं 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 आता हूँ, मैं आता हूँ, नहीं वेट
दूसरी बात ये हो
आयुष
कर लीजिए प्लीज,
सकती है, मैं मैं अपनी बात पूरी कर लूं धनंजय
जी, एक मिनट, नहीं नहीं आयुष मुझे समय चाहिए।
उनको बोल लेने
जी,
मैं, मैं, मैं
दीजिए, बाकी मेहमान भी है, उसके बाद आप काउंटर कर लीजिए। धनंजय भी मैं
हाँ मैं मैं अपनी बात पूरी
नहीं
आराम से आऊंगा आपके पास,
कर लूं बस, नहीं
नहीं नहीं नहीं आयुष, एक आयुष आधा मिनट, आधा मिनट आयुष,
ठीक
नहीं नहीं दस सेकेंड
पहले
है, जल्दी बोलिए धनंजय जी, बोलिए जल्दी बोलिए।
आयुष जी, मैं दस सेकेंड में अपनी बात पूरी कर लूं।
देखिए
नीतीश जी गायब थे, ये कहना उनका, जल्दी बोलिए।
तो एक तो मैं ये कह रहा हूं कि माननीय
हम्म हम्म
आयुष जी, आयुष जी,
प्रधानमंत्री जी के मंच पर नीतीश जी का गायब
हम्म
आयुष जी,
होना क्या बताता है।
ठीक है रंजीत जी, हो गया, हो गया रंजीत जी, हो गया, बोलिए रंजीत जी बोलिए।
दूसरी बात, एक एक
मैं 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 लड़ता हूँ,
अच्छा आयुष जी,
चीज, एक पॉइंट और जोड़ देता हूं।
लड़ता हूँ, लड़ता हूँ, बाकी मेहमान भी है ना हमारे साथ, बोलिए धनंजय जी।
आयुष जी, कांग्रेस कहां जाएगी ये समझ में ही नहीं आ रहा।
हाँ हम्म हम्म
आप कहां गलती कर रही है बताएगी।
हम्म हम्म
अरे अपनी गलती देख लो भाई। मैं जमुई और गया दो सभाओं का कोऑर्डिनेटर हूं मीडिया की दृष्टि से।
हम्म
गया के मंच पे नीतीश कुमार का भाषण हुआ है और कह रहे गया गए ही नहीं।
हम्म
अब मैं खुद मीडिया कोऑर्डिनेटर हूं, नीतीश कुमार का भाषण कराया है, कह रहे गया गए ही नहीं। अब बताइए, ऐसे विडंबनाओं विद्रुपताओं के बीच में
अरे
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है
कांग्रेस की
अरे धनंजय जी, पूर्णी पूर्णिया में नीतीश नीतीश जी थे क्या?
राकेश सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है रंजीत जी, ठीक है राकेश सर।
पूर्णिया में नीतीश जी थे क्या बताएं आप?
ए, ए, एक मुद्दा तो यह है कि विचारधारा की लड़ाई है, विचारधारा की लड़ाई है, और दूसरा मुद्दा यह दिखता है कि विचारधारा दिख रही है क्या कांग्रेस की, जो सेंट्रल विचारधारा रही है, सेंट्रल लाइन रही कांग्रेस की, क्या उससे कांग्रेस अभी भी बनी हुई है, और आखिर इन विरोधों का, विरोधाभासों का कारण क्या है?
पूर्णिया पूर्णिया के मंच पे जहां जदयू के प्रचार के लिए प्रधानमंत्री गए, वहां मुख्यमंत्री थे क्या मंच पर?
देखिए, कांग्रेस को समझने के लिए अलग अलग बिंदुओं पे देखना पड़ेगा।
हम्म
आपको पहले चलना पड़ेगा 2004, 2009।
हम्म
तो 2004 में जब कांग्रेस की सरकार बनी तो उस सरकार का जो मेन जैक था वो था लेफ्ट पार्टी।
हम्म
हरकिशन सिंह सुरजीत जी उसमें मुख्य भूमिका निभाए।
हम्म
चार में सारे क्षेत्रीय दलों को लाके उन्होंने कांग्रेस के नेतृत्व में सरकार बनवाया। सरकार बनने के बाद जब प्रधानमंत्री पद की बात आई तो उसमें भी हरकिशन सिंह सुरजीत जी की पसंद को ध्यान रखा गया।
हम्म
वहां से लेफ्ट का प्रवेश होता है कांग्रेस के अंदर। जो कहा जाता है ना कि कांग्रेस में कहीं ना कहीं एक नया प्रवाह आ गया है, वो वही कारण है कि चार और दोबारा जब नौ में आई तो लेफ्ट पार्टी वहाँ तमाम ऐसे संगठन जो वैचारिक रूप से मजबूती प्रदान करते हैं, वहाँ लेफ्ट पार्टी ने अपने सदस्यों को बिठवाया।
हम्म हम्म
अब आप दूसरे बिंदु पे आइए तो जो गठबंधन की बात की जाती है तो ये एनडीए और इंडिया गठबंधन में आप बेसिक अंतर ये पाएंगे कि एनडीए गठबंधन में भाजपा आगे चलती है और क्षेत्रीय दल पीछे चलते हैं।
हम्म हम्म
इंडिया गठबंधन में क्षेत्रीय दल आगे चलते हैं और कांग्रेस पीछे चलना पसंद करती है। उसका बड़ा कारण देखिए, बिहार में आरजेडी की तरफ से जो सीटें दी गई कांग्रेस को व्यवस्था में लेनी पड़ी।
सपा की तरफ से जो उत्तर प्रदेश में सीटें दी गई वो कांग्रेस को व्यवस्था में लेनी पड़ी।
हम्म।
जो भी सीटें मिली हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, यदि आप एक एक सीट पे नज़र डालेंगे तो तीन से चार सीटों को छोड़ के बाकी सीटों पे कांग्रेस प्रभावी नहीं है। अब दिल्ली में आइए आप, दिल्ली में विरोध का एक बड़ा कारण ये है कि दिल्ली में एक तो आम आदमी पार्टी के साथ जो गठबंधन किया गया है, कांग्रेस का कार्यकर्ता उसको हजम नहीं कर पा रहा।
हम्म। हम्म।
फिर जब प्रत्याशी के घोषणा में देरी की गई, जब प्रत्याशी की घोषणा की गई तो आयुष जी दिल्ली में चांदनी चौक प्रत्याशी को छोड़ के जो आप मतदाता और कार्यकर्ता दोनों की पसंद का है, इसके अलावा बाकी प्रत्याशियों को लेके कांग्रेस के अंदर एक द्वंद्व चल रहा है। कांग्रेस कार्यकर्ता इस बात को लेके परेशान है कि पिछले लोकसभा चुनाव में 26% वोट पाने वाली कांग्रेस 18% वोट पाने वाली आम आदमी पार्टी को ज़्यादा सीट क्यों दे दी।
हम्म।
दूसरा, यदि हम लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के लिए वोट दिलवाते हैं तो विधानसभा चुनाव में हम उसका विरोध कैसे करेंगे?
हम्म।
कैसे कहेंगे कि आम आदमी पार्टी खराब है और आप कांग्रेस को वोट करिए, और लोकसभा चुनाव में हम कहें कि आम आदमी पार्टी अच्छी है और आप उसको कांग्रेस को वोट करिए।
हम्म।
तो ये द्वंद्व जो है दिल्ली के अंदर वो छाया हुआ है और यही द्वंद्व आपके कल की बैठक में शुरुआत हुई है और लोकसभा चुनाव तक पता नहीं क्या-क्या द्वंद्व देखने को मिलेगा।
हम्म। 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 ठीक है।